ज्वाइंट कमिश्नर को हुई शिकायत और आईपीएस पर हो सकती है जाँच। मामला इंदौर जिले का है। इंदौर की एसएएफ यानी कि स्पेशल आर्म फोर्स की फर्स्ट बटालियन में पदस्थ कमांडेंट आईपीएस ओपी त्रिपाठी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। दरअसल ओपी त्रिपाठी ने बटालियन की कोऑपरेटिव बैंक से अध्यक्ष होने के नाते मानदेय के रूप में हजारों रुपया ले लिया। करीब साठ हजार रुपए महीना अध्यक्ष महोदय के मानदेय के नाम से निकलता रहा, जबकि नियमानुसार कोई भी शासकीय सेवक एक ही जगह से वेतन प्राप्त कर सकता है। इस मामले की शिकायत ज्वाइंट कमिश्नर कॉपरेटिव जगदीश कनौज को हुई। कनौज ने इस संबंध में शासन को जानकारी लिखकर दे दी है। शासन के निर्देश के बाद कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट और पुलिस डिपार्टमेंट दोनों ही आईपीएस त्रिपाठी की जाँच बिठा रहा है। जब इस संबंध में ज्वाइंट कमिश्नर कॉपरेटिव जगदीश कनौज से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हाँ, मेरे पास इस संबंध में शिकायत आई थी और हम ऑडिट रिपोर्ट के आधार पर इसमें जाँच करवा रहे हैं और हमने राज्य शासन को भी इस संबंध में जानकारी दे दी है। कनौज हालाँकि 30 नवंबर को रिटायर हो गए हैं, लेकिन उनके पास आई शिकायत राज्य शासन तक पहुँच गई है और वहाँ से जाँच भी शुरू हो गई है।
हाँ, इस प्रकार की शिकायत प्राप्त हुई है फर्स्ट बटालियन में कि एक एक ही व्यक्ति मतलब दो तरह से वेतन प्राप्त नहीं कर सकता है। इस प्रकार की जो शिकायत आई है उस शिकायत की हम जाँच करा के उसमें जो भी मतलब नियमानुसार होगा वो कार्रवाई करेंगे।
नियम के अनुसार कोई शासकीय सेवक क्या दो जगह से वेतन ले सकता है?
नहीं, ऐसा तो है नहीं। मतलब अगर शासकीय सेवक है तो उसको एक जगह ही पात्रता रहेगी, दूसरी जगह तो मतलब वो नहीं ले, ले सकता है।
तो जितने समय का वेतन है क्या उसकी रिकवरी भी सहकारिता विभाग करेगा?
हाँ, जरूर, उसमें अगर आएगा तो हम जरूर कराएँगे उसको।